नमस्कार प्यारे दर्शकों, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल पर। मैं आप लोगों को एक ऐसा जादू बताऊंगा जिसको अगर आपने सीख लिया तो आप किसी भी मनुष्य को बंदर बना सकते हो। जी हाँ दोस्तों, है ना हैरानी वाली बात, परंतु यह सत्य है। मैं आपको अपनी इस वीडियो में बताऊंगा बंगाल के रहस्यमयी जादू के बारे में। जी हाँ दोस्तों, बंगाल जो है वो जादू का गढ़ माना जाता है। जो असम है वो भी जादू का गढ़ माना जाता है। यहाँ तंत्र मंत्र, जादू टोने तथा तरह तरह की तांत्रिक विद्याओं का प्रयोग होता रहता है। क्योंकि दोस्तों असम में माँ कामाख्या का स्थान है, जहाँ पर तंत्र शक्ति का अद्भुत अनोखा दिव्य रहस्य संगम मिलता है। और दोस्तों बंगाल में माँ काली का जो है विशेष महत्व है, क्योंकि वहाँ की माँ कलकत्ते वाली बहुत फेमस है। और दोस्तों वहाँ पर तंत्र मंत्र का बहुत ज्यादा बोलबाला है। वहाँ पर लोग जो है तंत्र मंत्र की शक्ति से किसी भी मनुष्य को किसी भी जीव में परिवर्तित कर देते हैं। तो दोस्तों आज की अपनी इस वीडियो में मैं आपको ऐसा चमत्कारी मंत्र बताऊंगा जिसको यदि आप लोगों ने सिद्ध कर लिया, जिसको यदि आपने विधि विधान से समझ लिया, तो मित्रों आप किसी भी मनुष्य को बंदर बना सकते हो। जी हाँ दोस्तों, किसी भी इंसान को बंदर बना सकते हो और बंदर बनाने के बाद उसे दोबारा से इंसान बना सकते हो। लेकिन बहुत सारे लोगों को विश्वास नहीं हो रहा होगा। कई लोग तो ये कहेंगे कि मैं कैसा कैसी कैसी बहकी बहकी बातें कर रहा हूँ, लोगों को पागल बना रहा हूँ। लेकिन दोस्तों ऐसा नहीं है। जी हाँ, मैं किसी को पागल नहीं बना रहा हूँ, यह बात सत्य है। मैं आपको मनुष्य को बंदर banane ka mantra बता रहा हूँ, अर्थात बंगाल का जादू बता रहा हूँ कि किसी भी इंसान को बंदर कैसे बनाएं। और दोस्तों यह बड़ा ही दिव्य चमत्कारी मंत्र है। तो दोस्तों इसको ध्यान से और विधि विधान से सुनिए जो मैं बताने जा रहा हूं, और इस वीडियो को स्किप मत करिएगा दोस्तों, आपको वो जानकारी पता चलेगी जो आपको किसी ने नहीं बताया होगा। यह एक ऐसी रहस्यमयी जादुई जानकारी है जिसके बारे में सुनकर के आप लोगों के रोंगटे खड़े हो जाएंगे। आप लोगों ने दोस्तों जादू तो बहुत सुने होंगे, तंत्र विद्या के बारे में बहुत सुना होगा, परंतु मनुष्य को बंदर बनाने वाला तंत्र साधना आपने इस चमत्कारी मंत्र के बारे में नहीं सुना होगा, जो आज मैं अपनी इस वीडियो में बताऊंगा और इस राज से पर्दा हटाऊंगा। तो दोस्तों दिल थाम करके बैठ जाइए और ध्यान से इस वीडियो को पूरा आखिरी तक देखिएगा, तभी आपको उस रहस्यमय तांत्रिक विद्या के बारे में पता चलेगा जिसके द्वारा आप जो है किसी भी इंसान को बंदर बना सकते हो चुटकियों में। तो दोस्तों कौन सी सावधानी रखनी है, क्या है इसका पूरा विधि विधान, संपूर्ण जानकारी मिलेगी दोस्तों। तो आप सभी से अनुरोध है, सबसे पहले मेरी इस वीडियो को जो है लाइक कर लीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी को भी सही प्रकार से दबा लीजिए, क्योंकि मैं अपने चैनल के माध्यम से ऐसी ही दिव्य रहस्यमय चमत्कारी तांत्रिक जानकारी लाता रहता हूँ। अपने चैनल के माध्यम से सोना बनाने की जानकारी, चांदी बनाने की जानकारी, अप्सरा साधना तथा जो है अन्य भूत प्रेत साधना तथा दोस्तों आपको जो है मैं बहुत सारी दैवी शक्ति साधना लाता रहता हूँ। साथ ही साथ दोस्तों आपको बहुत सारे टोने टोटके लाता हूँ, धन प्राप्ति के कई प्रकार के प्रयोग उपाय बताता हूँ तथा बहुत सारी आपको दिव्य जानकारी देता हूँ जो आपके ज्ञान में वृद्धि करती है। साथ ही साथ आपको तांत्रिक औषधियाँ, तांत्रिक जड़ी बूटी तथा तांत्रिक अलग अलग प्रकार की साधनाएं, तांत्रिक पक्षी तथा विशेष प्रकार की अनोखी दुनिया की जानकारी देता हूं जो दोस्तों आपको कोई नहीं देगा। तो दोस्तों हमारे चैनल पर हर प्रकार की रहस्यमय जानकारी मिलती है, तो दोस्तों इसलिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी को भी सही प्रकार से दबा लीजिए अगर आप चाहते हैं कि आपको ऐसी ही रहस्यमय चमत्कारी जानकारी समय समय पर मिलती रहे। और हमारी वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा और इस जानकारी को भी दूसरों के साथ जरूर शेयर करिएगा ताकि वो लोग भी इस प्राचीन जानकारी को जान सके, इस तंत्र विद्या को जान सके। तो दोस्तों चलिए मैं आपको बताता हूं कि मनुष्य को बंदर कैसे बनाएं। तो दोस्तों सबसे पहले आपको क्या करना है कि बुधवार या शुक्रवार को आधी रात के समय पाँच या छह घंटा वृक्ष के नीचे बैठकर यह मंत्र जो लिख जो मैं आपको दे रहा हूं उसी मंत्र का आपको जाप करना है। वो ये मंत्र बताऊंगा मैं आखिरी में, ठीक है। और पांच पेड़ के नीचे जाकर उस पेड़ के नीचे धुनी करके होम करो, यानी हवन करो। पेड़ इतने तरह का होना चाहिए, जैसे बरगद का पे-, पे-, पेड़ हो, पीपल का पेड़ हो, गूलर का पेड़ हो, पलाश का पेड़ हो और पाकड़ का यानी पाकड़ का पेड़ हो। दोस्तों जो पाकड़ का जो पेड़ होता है ये बरगद जैसा ही दिखता है, किंतु इसके पत्ते छोटे छोटे होते हैं, बहुत छोटे होते हैं और इसमें से भी बरगद की तरह जड़ निकलती है, तो आप पहचान जाओगे, किसी से पूछ लेना, ठीक है। तो दोस्तों ये पांच तरह के पेड़ होने चाहिए, समझ रहे हो मेरी बात। तो ये पांच तरह के पेड़ होने चाहिए और यहाँ पांचों पेड़ों के तले धुनी दें, ठीक है, धुनी दें या हवन करें। यह करने के बाद उन पेड़ों से कह दो कि हम मंत्रों को, जी हाँ, उन पेड़ों से कह दो कि हम मंत्रों को दे आवेंगे, यानी मंत्रों को देने आवेंगे, तथा अर्धरात्रि को घर में आकर सुगंधित चावल या भात बनाकर घृत डालकर यानी घी डालकर खाओ। मौन होकर फिर पेड़ों के नीचे जाकर सब पेड़ों से पांच पत्ते तोड़ ले आओ और उसकी पत्तल बनाओ। क्या बनाओ? उसका पत्तल बनाओ, यानी कि उसकी प्लेट बनाओ पत्ते की, और उस पत्ते को नदी किनारे लाओ और नदी के दोनों किनारों की मिट्टी, यानी इस किनारे की और उस किनारे की मिट्टी को सान कर मिलाओ और उस मिट्टी का बंदर बनाओ, असली का बंदर बनाओ, यानी कि उस मिट्टी से। और और जो है सफ़ेद गोरेंद्र पेड़ की लकड़ी लेकर के, जो जी हाँ दोस्तों, एक गोरेंद्र का वृक्ष होता है तो उसकी लकड़ी लेकर के ये मंत्र पढ़कर बंदर पर फेंकने, फेंकते जाओ। और जब जब बंदर लाल हो जाए, जो आपने मिट्टी का जो जो बंदर बनाया है वो लाल हो जाए तो जानो कि मंत्र सिद्ध हुआ। तब तुम जिस पुरुष या औरत को बंदर बनाना चाहो, वह लकड़ी उसके माथे पर फेर दोगे तो वह मनुष्य तत्काल बंदर बन जाएगा। जी हाँ दोस्तों, यह सत्य वचन है। तो दोस्तों, यह बंगाल का जादू है। तो दोस्तों, मंत्र ध्यान से सुनिए। ओम प्रफुल्लत ओंकार ज्वाला जल निकट बानर स्वाहा। मंत्र फिर सुनिए। ओम प्रफुल्लत हुंकार ज्वाला जल निकट बानर स्वाहा। यह मंत्र है दोस्तों, दोबारा से बता देता हूँ, यह मंत्र है बुधवार या शुक्रवार को आधी रात के समय पाँच या छः घंटा, यानी कि आधी रात के समय आपको पाँच या छः घंटा वृक्ष के नीचे बैठकर यह मंत्र जो है, इसको जो है आपको जाप करना है, ठीक है, पाँच छः घंटा, ठीक है, ध्यान रखिएगा, पाँच या छः घंटा जो है आपको वृक्ष के नीचे बैठ करके मंत्र का जाप करना है। और दोस्तों, और पांच पेड़ों के नीचे जाकर के उस पेड़ के नीचे, जी हाँ, पांच पेड़ों के नीचे जाकर उस पेड़ के नीचे धुनी करें, यानी हवन करें। और पेड़ इतने तरह का होना चाहिए, यानी कि पांच तरह का पेड़ होना चाहिए, बरगद, पीपल, गूलर, पलाश, पाकड़, यह पांचों पेड़ों के तले धुनी दें, यानी यह हवन करें। और यह करने के बाद उन पेड़ों से कह दो कि हम मंत्रों को, जी हाँ, कि हम यहाँ पर मंत्रों को सिद्ध करने आएंगे और हमारा कार्य सिद्ध करें। तब अर्धरात्रि यानी आधी रात्रि को घर में आकर सुगंधित चावल या भात बनाकर शुद्ध देसी घी डालकर खा जाओ और मौन होकर फिर फिर पेड़ों के नीचे जाकर सब पेड़ों से पांच पत्ते तोड़ ले तोड़ ले आओ और उसकी पत्तल बनाओ। उस पत्ते को नदी किनारे लाओ और नदी के दोनों किनारे की मिट्टी को सान कर मिलाओ और उस मिट्टी का बंदर बनाओ, यानी बंदर की मूर्ति बनाओ। और सफ़ेद गोरेंद्र पेड़ की लकड़ी लेकर, एक सफ़ेद गोरेंद्र पेड़ की लकड़ी होती है, आप ढूंढ लेना, नेट पे भी सर्च कर लेना, मिल जाएगी गोरेंद्र पेड़ की लकड़ी, ठीक है। तो दोस्तों लेकर के और जो है मंत्र पढ़कर बंदर पर फेंकते जाओ। जी हाँ दोस्तों, जब तब तक आपको मंत्र का जाप करते हुए फेंकना है जब तक बंदर लाल ना हो जाए, जो बंदर की मूर्ति है वो लाल ना हो जाए जादुई तरीके से, तो दोस्तों तब तक आपको जाप करता रहना है। और जैसे ही बंदर की मूर्ति लाल हो जाए तो समझ जाइए मंत्र सिद्ध हुआ। अब अब तुम जिस पुरुष या औरत को बंदर बनाना चाहो वह लकड़ी उसके माथे पर फेर दोगे तो वह वह इंसान, वह मनुष्य बंदर बन जाएगा। जी हाँ दोस्तों, ये थी दिव्य एवं रहस्यमयी बंगाल का चमत्कारी जादू। तो दोस्तों इसको प्रयोग करिए, लाभ होगा, अवश्य लाभ होगा। लेकिन दोस्तों ध्यान रखिएगा, इसमें जो मैंने जो विधि बताई उसी अनुसार करिएगा। दोस्तों इस इस मंत्र को हर कोई सिद्ध नहीं कर पाता, इसमें बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा सावधानी रखनी पड़ती है और उस कालखंड में हमें किसी प्रकार का मांस मदिरा का सेवन नहीं करना होता। उस खा, उस कालखंड में हमें जो है बहुत ज़्यादा सावधानी रखनी पड़ती है और धर्म कर्म से रहना पड़ता है। तो दोस्तों, इन सब बातों का अगर आप पालन कर लेते हैं तो आप निश्चित ही एक आप अद्भुत और चमत्कारी तांत्रिक बन सकते हो। किसी भी मनुष्य को जो है आप बंदर बना सकते हो। तो दोस्तों, अगली वीडियो लेकर के आएंगे हम और उस वीडियो में भी हम अद्भुत जानकारी देंगे। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।